बदलते युग में बानफता किस तरह शरमसार हो रही है? इसका वाक्या आज महसी तहसील में एक दिन पूर्व घागरा नदी में चलहारी घाट पुल के निकट एक लापता युबक की तलाश में गए हुए महसी के तहसील दार ने युबक की तलाश के लिए लाई गई मोटर बोट के साथ एक पुलिस वाले से अपने मुबाइल से अपने एक सेलफी कीचवाई और वापिस चलते बनें उन्होंना ना तो पीड़ित परिवार को किसी भी प्रकार की सांत बना दी और ना ही किसी प्रकार की कोई प्रशासने कारवाई को अंजाम दिया जबकि बेबस पीड़ित परिवार की लोग तहसीलदार और SDM के द्वारा की गई कारवाई का इंतजार ही करते रहें मज़े की बात तो यह है कि लापता यूबक की तलाश में लगाई गई NDRF की टीम जो मोटर बोट लेकर गई थी वह भी नदी में उतरते ही खराब हो गई और वो लोग उसको बार बार सही करते रहें तलाश केवल प्रशासने खानापूर्ती दिखावे तक ही सीमित रहे गई और लापता यूबक का अभी तक कोई भी सुराग नहीं लग पाया है तहसीलदार और SDM कुछ देर बाद वापिस चले गए अभी हमें भी पता चला है गंड़ा पहले अभी हमें भी पता चला है गंड़ा पहले गोपचनपूर का है राघवेंदे आदर है तो उनके परिवार लोग बताए वो बाहराई जा रहा था लेकिन वहां तलासे तो नहीं मिला तो भी गाओं के लोन बताए कि वो सीतापूर की बस पर बढ़ गया है तेक दो लोन देखा कि यहां उतरा हुआ है आगे जाके कि उ यहां पर समभाना बता रहे हैं कि यहां कुधा है तुसकी तलास पीसी के दोरा कराई जा रही है और जैसे भी गटना गट को यह कौन सी नदिये यह गागरा नदे जालारी घाड़ पूल के पात चुब झाल पूल के जाड़ जाड़ जञे जाड़ी तलास देख कि वित जाड़ा है जा दाके कि तलाग़ जएगा है तलास राड़ झाल जास प्याड़ वाल ।